व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने वाले हैं Major Gaurav Arya सर की वीडियो जिसमें हम देखेंगे CISF constable Kulwinder Kaur slaps Kangana Ranaut. तो उसके बाद सर का क्या कुछ कहना है भाई? देखो जो भी हुआ बिल्कुल भी सही नहीं हुआ। यूनिफॉर्म में थे और यूनिफॉर्म कॉन्स्टिट्यूशन लॉज हर चीज होती है। पहले वीडियो देखेंगे फिर अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करेंगे। आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है आप भी जरूर कमेंट करके बताना। वन टू थ्री गो।
अगर Kulwinder Kaur सनक जाती और हथियार का इस्तेमाल करती Kangana Ranaut के ऊपर तो कौन जिम्मेदार रहता? अपना किसान आंदोलन, अपना शाहीन बाग, अपना 370 अपने हलक के नीचे दबा के रखो। Kulwinder Kaur के ऊपर बाद में इंक्वायरी हो, सबसे पहले जो Kulwinder Kaur का जो बॉस है उसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए, उसको भी सस्पेंड करो। ये चुनाव लड़ेगी, आप मुझसे लिख के ले लो, चुनाव लड़ेगी।
इलेक्शन में।
इसने करा ही इसलिए है क्योंकि इसको चुनाव लड़ना है। आप इसको आइसोलेटेड केस मत समझिएगा और ये गलती कभी मत करिएगा कि ये आइसोलेटेड केस है और क्योंकि आइसोलेटेड केस है इसलिए हम Kulwinder Kaur को सजा दे देंगे और मैटर खत्म हो जाएगा। Kulwinder Kaur चाहती है कि तुम उसको सजा दो, उसने काम ही इसलिए करा है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं The Chanakya Dialogues.
जैन।
इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
हाँ, वो भी कल को इलेक्शन में खड़ी हो जाएगी, यही होता है।
अभी तक तो आपको पता लग गया होगा कि Himachal Pradesh में मंडी की जो सांसद हैं अभिनेत्री Kangana Ranaut, वो chandigarh airport से जा रही थी और एक CISF Central Industrial Security Force के constable, lady constable Kulwinder Kaur ने उनको असॉल्ट करा, गाली गलौज करी, उल्टी सीधी बातें करी। ये सब आपको पता है। Kangana Ranaut कौन है मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। Kulwinder Kaur का भी पति CISF में है और वो भी उसी एयरपोर्ट में पोस्टेड है जहां पे वो लेडी है। ये लेडी तकरीबन तकरीबन 35 साल की है, इसके दो बच्चे हैं। 2009 में ये CISF में भर्ती हुई थी और 2000 शायद 21 में chandigarh airport में इनकी पोस्टिंग हो गई।
अच्छा।
अब दोस्तों मैटर क्या है, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ और इसके पीछे के कारण क्या है। सबसे पहले मैं चाहता हूं कि आप Kangana Ranaut का स्टेटमेंट देखिए।
नमस्ते दोस्तों, अ, मुझे बहुत ज़्यादा फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं, मीडिया के भी और मेरे शुभचिंतकों के भी। सबसे पहले तो I am safe, I am perfectly fine. आज chandigarh airport पे जो हादसा हुआ अ, वो सिक्योरिटी चेक के साथ में हुआ। वहाँ पे मैं सिक्योरिटी चेक करके जैसे ही निकली तो दूसरे कैबिन में जो महिला थी, जो सुरक्षा कर्मचारी थी CISF की, उन्होंने मेरे उनके पास या उनको क्रॉस करने का इंतज़ार किया और साइड से आकर जो है मुझे मेरे फेस पे हिट किया और गालियाँ देने लगी। और जब मैंने उनको पूछा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया तो उन्होंने कहा कि वो फार्मर्स प्रोटेस्ट को जो है वो सपोर्ट करती हैं। और I am safe but my concern is कि जो आतंकवाद और उग्रवाद पंजाब में बढ़ रहा है, how do we handle that? Thank you.
आपने देखा दोस्तों Kangana Ranaut ने क्या बोला। अब आप सुनिए Kulwinder Kaur का स्टेटमेंट।
बयान दिया था ना कि सौ सौ रुपए के लिए बैठी है लोगों में।
बैठी थी वहाँ पे, मेरी माँ बैठी थी उस टाइम जब इसने बयान दिया था।
दोनों स्टेटमेंट आप सुन चुके हैं दोस्तों, और ये स्टेटमेंट कल से टीवी पे लगातार चलते चले जा रहे हैं, लेकिन एनालिसिस किसी ने ढंग का नहीं करा।
हर जगह चल रहा है।
अरे मार दिया मार दिया, अरे गाली दे, नो, वो सब हो चुका है। Thank you, bye bye, good night. अब हम आपको एनालाइज करके बताएंगे कि मैटर क्या है। सबसे पहली बात, Kulwinder Kaur का यह कहना है कि साहब मेरी मदर यानी कि Kulwinder Kaur की मां किसान आंदोलन में थी, राइट? और Kangana Ranaut ने एक ट्वीट करा, ये आप ट्वीट देख सकते हैं Kangana Ranaut का। Kangana Ranaut का ये ट्वीट था कि वहां पे 200-500 रुपए लेके लोगों को बैठा रखा है, तो ये ऑफेंड हो गई, और ऑफेंड हो गई, इन्होंने Kangana Ranaut के ऊपर हाथ छोड़ दिया। अब Kulwinder Kaur के पास हथियार भी हो सकता था, क्योंकि एज अ CISF पर्सनल उनको एक साइड आर्म या एक पर्सनल वेपन इशू होता, उस वक्त उनके साथ नहीं था हथियार। उस वक्त जब उन्होंने हाथ छोड़ा या हाथ उठाया Kangana Ranaut के ऊपर, उस वक्त उनके पास हथियार नहीं था। मैं Kulwinder Kaur की बात कर रहा हूं, लेकिन वैसे क्या उनके पास हथियार है? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। अगर Kulwinder Kaur सनक जाती और हथियार का इस्तेमाल करती Kangana Ranaut के ऊपर, तो कौन जिम्मेदार रहता?
इतनी हिम्मत कर ली तो ये भी कर ही सकती थी।
दो तीन चीजें हैं दोस्तों जो हमें पता होनी चाहिए, जो कि बड़ी खतरनाक है।
पंजाब के सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बहुत अच्छे से पुश दे रहे हैं इनको,
एयरपोर्ट में आप और हम भी जाते हैं, और chandigarh airport में हजारों लोग एक दिन में आते हैं, हजारों लोग एक दिन में जाते हैं, और कई फ्लाइट जाती हैं। Chandigarh is a very very busy airport.
yes
बात यह है कि आप किससे कितना नाखुश हो जाएं किसी के एक ट्वीट से कि आप बोलें कि आज मुझे मौका मिला है और मैंने इसको पीटना है।
वो भी यूनिफॉर्म में अपनी।
दूसरी बात, अगर एक आम कोई बंदा करे पब्लिक से, मुझे समझ में आता है, गलत फिर भी है लेकिन मुझे समझ में आता है।
हम्म।
लेकिन दोस्तों एक बार जब आप वर्दी पहन लेते हैं ना, तो फिर आपकी पहचान खुद की नहीं हो सकती, फिर आपकी पहचान खत्म हो जाती है।
शर्म आनी चाहिए, वर्दी में टर्की तक की हेल्प करी थी।
आपका कोई ओपिनियन, आपकी कोई राय ना होती है ना आपकी राय होनी चाहिए।
राइट,
आपको सिर्फ और सिर्फ आदेश का पालन करना है।
हम्म ऑर्डर्स,
फौज का मतलब यही है, चाहे वो इंडियन आर्मी हो, चाहे सीआरपीएफ हो, चाहे बीएसएफ हो, चाहे आईटीबीपी हो, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे CISF ही क्यों ना हो।
ऑर्डर्स आपको करने पड़ेंगे, रिस्पेक्ट द ऑर्डर्स वाली बात होती है।
उसका मतलब यह है कि आप एक अनुशासन के ढांचे में ढल
भाई यूनिफॉर्म की रिस्पेक्ट करो, ऑर्डर रिस्पेक्ट the uniform.
हम्म
चुके हैं, आप इसके दाएं बाएं one degree left one degree right आप नहीं जा सकते।
हम्म
आपकी राय है ही नहीं। अगर आपकी राय है किसान आंदोलन को लेके तो अपने दिल के अंदर दबा के रखो बेटा, जबान तक मत आने देना।
क्योंकि आर्मी है जो उनके सामने खड़ी होती है हर एक
आपकी राय अगर
हम्म।
चीज वहां पर।
370-35 के बारे में है तो अपनी राय अपने दिल के अंदर गाड़ के रखो, दफन करके मुंह पे नहीं आनी चाहिए। दोस्तों इसको कहते हैं डिसिप्लिन। Kulwinder Kaur के हाथ में हथियार नहीं था, अगर होता तो, अगर होता तो
बहुत सोचने वाली बात
बीएन सिंह का बेटा चुनाव जीत गया। बीएन सिंह वो आदमी है जिसने
जिसने इंदिरा
हम्म।
इंदिरा जी का कत्ल करा था, उनका असैसिनेशन करा था।
गांधी
और उसको किस पॉइंट पे वोट मिले? उसको इस पॉइंट पे वोट मिले, उसने बोला कि भाई उसका जो बाप था उसने इंदिरा गांधी को मारा, लोगों ने बोला very good very good, vote दो उसको, वोट दो। तो पंजाब किस डायरेक्शन में जा रहा है इसके ऊपर भी बात हम कर लेंगे।
बहुत बढ़िया। पाकिस्तान ने तालिबान पाला था, आज हालत देख लेना, तुम भी पालो ऐसे ही।
अब आते हैं Kangana Ranaut पे। kangana के ऊपर अटैक हुआ chandigarh airport पे, कल किसी और बंदे के ऊपर अटैक हो सकता है, कोई भी अटैक कर देगा। Kulwinder Kaur जो है वो शेर सिंह मलीवाल जो एक किसान नेता है उसकी बहन है, और ये बड़ी ऑफेंड हो गई कि कैसे बोल दिया, कैसे कर दिया।
किसान नेता।
तो क्या हुआ अगर बोल दिया तो, तो क्या हुआ अगर बोल दिया तो, तो क्या हुआ? तुम मारोगे कल फिर, अगर तुम अपना मुंह खोलोगे किसी को बुरा लगा वो तुम्हें मारेगा। साइकिल ऑफ वायलेंस कभी स्टॉप नहीं होता यार। और हम जो लोग वर्दी पहन लेते हैं ना, मैं खुद वर्दी पहन चुका हूं इसलिए मुझे पता है, we need to hold ourselves to a higher standard than normal people. अगर एक आम बंदा गलती करे तो उसको सजा एक मिलेगी। अगर गौरव आर्या ने वर्दी पहन रखी और मेजर के रैंक पहन रखे और मैं गलती करूं वही चीज, तो मुझे सजा दस मिलेगी। ये होता है, होता है। मैं इमोशनली बात कर रहा हूं, मैं एज पर लॉ बात नहीं कर रहा, मैं इमोशनली बात कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं एक मोरालिटी की, एक एथिक्स की, कि you have to hold yourself to a higher standard. करना पड़ता है आपको। हमारे समाज में इतने टकराव होते हैं, तो इसका मतलब कि जब भी आपका दिल हो और आपने वर्दी पहन रखी हो तो किसी को भी आप मार सकते हो। जो लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं ना पॉलिटिकल डिवाइड के उस तरफ, जो सेलिब्रेट कर रहे हैं कि अच्छा kangana को मारा बहुत अच्छा, वो ऐसे कई लोग हैं। मैं उनको सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूं, ये जितनी आसानी से kangana तो फिर भी Member of Parliament है, अगर उसके साथ हो सकता है तो तुम्हारे साथ भी हो सकता है। इसीलिए हमें सबके साथ, चाहे आप भाजपा के सपोर्टर हो, चाहे कांग्रेस के सपोर्टर हो, चाहे आप समाजवादी, चाहे बहुजन समाज, चाहे किसी और पार्टी के आप सपोर्टर हो, violence is not the answer. आप हाथ नहीं उठा सकते किसी के ऊपर, और अगर आपने वर्दी पहनी हो तो, तो आप बिल्कुल नहीं उठा सकते, पहली चीज।
तो
दूसरी चीज, अपना किसान आंदोलन अपने दिल के अंदर रखो।
क्योंकि वहां आप देश की सेवा कर रहे हो, वहां देश के अंदर जो चीजें उसके ऊपर आप अपना नहीं कर सकते।
अपना किसान आंदोलन, अपना शाहीन बाग, अपना तीन सौ सत्तर अपने हलक के नीचे दबा के रखो यहां पे सपने। और मैं पूछना चाहता हूं वहां पे CISF को पता क्यों नहीं लगा यार कि यह काम होने वाला है? सब लोग एक साथ रहते हैं, पता क्यों नहीं लगा? क्योंकि Kulwinder Kaur के तो बड़े स्ट्रांग ओपिनियन थे किसान आंदोलन के ऊपर। Kulwinder Kaur के ऊपर बाद में इंक्वायरी हो, सबसे पहले जो Kulwinder Kaur का जो बॉस है उसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए, उसको भी सस्पेंड करो। भाई आपके आंख कान काम नहीं कर रहे, आपको नहीं पता कि आपकी टीम में कौन है, किसकी क्या राय है। You don't know the pulse of your team.
दोस्तों एक बात बताऊं, भगवान ना करे कभी ऐसा कांड इंडियन आर्मी में हो जाता ना, कोर्ट मार्शल हो चुके होते अभी तक।
हम्म।
भारतीय सेना में डिसिप्लिन क्यों है, क्यों है डिसिप्लिन इतना? इतनी सी चूक उल्टा टांग देती है इंडियन आर्मी, उल्टा टांग देती है सर के बल ऐसा उल्टा, तब पता लगता है, तब जाके होता है डिसिप्लिन, आयरन आयरन डिसिप्लिन। सवाल नहीं है इस चीज का कि किसी ने मुंह खोल दिया अपना, हो ही नहीं सकता। Iron discipline. यहां पे Kulwinder Kaur के बॉस को पता ही नहीं कि क्या स्टोरी चल रही है। उसने कभी किसी किसी साथी से तो बोला होगा, यार मैं किसानों को
ऐसे थोड़ी हो जाएगा।
डिस्कस तो किया होगा कभी ना कभी।
सपोर्ट करती हूं, मेरी मां भी गई थी आंदोलन में, और उसकी मां का पूरा अधिकार है। मैं कह रहा हूं किसानों का पूरा अधिकार है। आपको फार्म लॉ पसंद है तो ठीक है, नहीं पसंद है भाड़ में जाए, मैं थोड़ा ना किसान हूं यार, गौरव आर्या किसान है, मुझे फर्क नहीं पड़ता। गौरव आर्या को फर्क नहीं पड़ता कि किसान कानून लागू हो कि ना हो, क्योंकि मैं किसान नहीं हूं, मुझे इंपैक्ट नहीं करता, इसलिए मुझे फर्क नहीं पड़ता। किसान अगर नहीं चाहता उसके लिए ठीक है, that is all right. मेरी सिर्फ एक शिकायत थी किसानों से कि भाई तुमने सड़क क्यों रोक रखी है,
हम्म।
that's it, that's it. इसके अलावा मुझे कोई लेना देना नहीं है। आप दस साल के लिए प्रोटेस्ट करो, मुझे कोई इशू नहीं है।
आप आम जनता जो है उनको क्यों नुकसान पहुंचा रहे हो?
एमएसपी मिले आपको, बहुत अच्छा, good for you, good for you. ना मिले फिर भी मेरा ऐसा कोई ओपिनियन है नहीं किसान आंदोलन के ऊपर। लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं यार, आप किसी के ऊपर भी, कल आप सेफ होंगे, मैं आपसे बात कर रहा हूं जो मेरा वीडियो अपने मोबाइल फोन पे देख रहे हैं, अपनी टीवी के ऊपर देख रहे हैं, अपने लैपटॉप पे देख रहे हैं, अपने आईपैड पे देख रहे हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप सेफ हो एयरपोर्ट पे?
हम्म।
कल तो कुछ भी हो सकता है भाई, कल कुछ भी हो सकता है। पंजाब में रेडिकलिज्म बढ़ रहा है और हमें ये बात समझनी चाहिए। रेडिकलाइजेशन है, बढ़ चुका है। एक जमाना था जब हिंदुओं को जब हिंदुओं को बसों से निकाल के उनका आईडी कार्ड चेक करके मारते थे, एक लाइन में लगा के खालिस्तानी। क्या यह काम एयरपोर्ट पे हो सकता है? भगवान ना करे कभी ऐसा हो, भगवान ना करे। अब मैं आपको छोटी सी बात बताता हूं, सिक्योरिटी लूप होल बड़ा तगड़ा, एक बहुत बड़ा तगड़ा सिक्योरिटी लूप होल है जो मैं आपको बताता हूं। बड़ी कॉमन सी चीज है, कोई मैंने बड़ी बात नहीं बोल दी, ये बड़ी कॉमन सेंस की बात है। आप जब एयरपोर्ट पे जाते हैं तो आप अपनी आप अपना सामान अपने साथ लेकर जाते हैं, ठीक है। आपके पास अपना सूटकेस है, आपके पास बैग्स हैं, आपके पास तीन चार चीजें हैं, आप ट्रॉली पे लगाते हैं, आप जाते हैं, आप लाइन में लगते हैं। जब आप लाइन में लगते हैं तो वहां पे CISF का बंदा दो चीजें चेक करता है। जो भी वहां पे CISF का ऑफिसर हो, जवान हो, वो दो चीजें चेक करता है, आपका आधार कार्ड या आपका ड्राइविंग लाइसेंस या कोई भी आइडेंटिटी कार्ड और आपका टिकट, दोनों को मिलाता है और बोलता है आप प्रवेश कर सकते हैं।
आइडेंटिटी वो। आइडेंटिटी।
आपका वैलिड टिकट होना चाहिए और आपका वैलिड आईडी होनी चाहिए, गो इनसाइड the airport. आपके सामान की चेकिंग नहीं होती बाहर।
हम्म।
अगर भगवान ना करे कोई बंदा हथियार लेके अंदर चला जाए एयरपोर्ट के, एयरपोर्ट में प्रवेश हो गया ना उसका,
हम्म।
एयरपोर्ट में प्रवेश उसका हो गया बिना चेकिंग के, बिना चेकिंग के वो बंदा आरडीएक्स ले जाए, एके फोर्टी सेवन ले जाए, कोई भी असला ले जाए एयरपोर्ट के अंदर, बिना चेकिंग के आप एयरपोर्ट के अंदर जा सकते हो।
जहाँ लगेज रखा जाता है उससे पहले तो कुछ है ही नहीं ऐसा।
आप चेक इन काउंटर को क्रॉस कर सकते हो। आप छोटा सा सूटकेस ले जाओ जो आप बोलो कि मैं अपने साथ ऊपर रखूंगा, केबिन में रखूंगा, मुझे चेक इन नहीं करवाना। You can literally reach the security counter. किसी को भी हादसा करना, उसको जहाज के अंदर पहुंचने की थोड़ा ना जरूरत है। हादसा आप एयरपोर्ट के अंदर कर सकते हैं क्योंकि एयरपोर्ट की सिक्योरिटी ऐसी है, इट इज लाइक दैट. और मैं कह कह के चीख चीख के मेरा गला बैठ गया कि कुछ करो इसके बारे में। Have a system in place where everything that goes inside an airport is checked. मैं ये नहीं कह रहा कि यहां पे पांच किलोमीटर लंबी लाइन है कि लोग इससे हैरस हों, लेकिन you can do it smartly. You can have nodes in various part of the cities कि आप अपना सामान उसके अंदर बुक करवाइए, सामान आपका चेक होगा, एयरपोर्ट में घुसने के अंदर से पहले चेक होगा आपका सामान, फिर दोबारा एयरपोर्ट के अंदर चेक होगा। Tomorrow anything can happen. And I am very shocked, CISF के उन ऑफिसर्स को जो एयरपोर्ट की सिक्योरिटी देखते हैं उनको पता भी नहीं था कि Kulwinder Kaur का कैसा माइंडसेट है, इनको पता ही नहीं लगा। खैर Kulwinder Kaur ने जो करा जो करा, मैं आपको आज बता रहा हूं, चुनाव लड़ेगी ये, ये चुनाव लड़ेगी, आप मुझसे लिख के ले लो, चुनाव लड़ेगी। इसने करा ही इसलिए है क्योंकि इसको चुनाव लड़ना है। Kulwinder Kaur will fight the elections. आज का मेरा वीडियो है मेजर का, आप सेव कर लेना आज की तारीख में कि मेजर साहब आपने बोला था शी विल फाइट इलेक्शंस, और होना हो ये जीत जाएगी,
बहुत सारी चीजें जो बोली हैं वो प्रूव हुई हैं आगे जाके।
क्योंकि ये पूरा किसान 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 इतना ड्रामा कर दिया किसान का।
हाँ
केरल के किसान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, उत्तर प्रदेश के किसान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हरियाणा के किसान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तमिलनाडु के किसान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, कर्नाटक के किसान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मणिपुर के, राजस्थान के,
बिहार में भी किसान है किसी को।
जैसे
महाराष्ट्र के किसी किसान को, गुजरात के किसी किसान को फर्क नहीं पड़ रहा। अगर फर्क पड़ रहा है तो सिर्फ पंजाब के किसान को। इसके ऊपर भी एक बार इंक्वायरी बैठाई जाए कि सिर्फ पंजाब के, ये कैसा कानून है जो कि है पूरे देश के लिए, मैं फार्म लॉस की बात कर रहा हूं, ये कैसा कानून है जो है पूरे देश के लिए लेकिन इंपैक्ट इसका सिर्फ पंजाब में।
हम्म।
हरियाणा के किसान समझ गए, पहले बार जब फार्म प्रोटेस्ट हुए थे फार्म लॉस के खिलाफ तो हरियाणा के किसानों ने साथ दिया था, बाद में समझ गए।
इस बार कितनी वीडियोस आई थी कि हमने नहीं दिया।
हरियाणा के किसानों को पता लग गया
हाँ।
कि जो पंजाब के जो अर्थीय हैं, जो ब्रोकर हैं, जो बिचौलिए हैं,
ब्रोकर ये सब है, उनने
हाँ,
वो बेवकूफ बना रहे हैं। उनको पता लग गया, उन्होंने बोला भाई तू अपना रास्ता ना।
बोला था ना हमारे बच्चों को नशेड़ी बना दिया ये वो, कितनी वीडियोस आई थी।
लेकिन ये जो अटैक है किसी के ऊपर भी हो सकता है यार। कल कोई Member of Parliament हो, दूसरा ऐसी Kulwinder Kaur टाइप की पहुंच गई जिसके हाथ में हथियार हो, आप क्या कर लोगे?
वही हाँ।
आप कुछ कर लोगे?
कल को मान ले मोदी जी की कोई बात पसंद नहीं आई, गलती से कहीं से भी अगर रीच मिल गई, कोई भी कुछ भी,
उसके पिस्टल है उसके पास।
वो छोड़, मोदी जी की और राहुल गांधी की सब आते हैं एयरपोर्ट से, तो भाई हर एक दूसरे के अगेंस्ट है।
CISF people inside the airport are armed यार, वो आर्म्ड रहते हैं। इसके पास नहीं था Kulwinder Kaur के पास हथियार, यानी कि इशूड है उसको हथियार। मैं ये कह रहा हूं आपसे कि उसके पास हथियार है, लेकिन उस समय वो हथियार नहीं पहनी थी अपना, उस समय वो हथियार अपने साथ कैरी नहीं कर रही थी।
कहीं तक भी जा सकती है सिचुएशन, ये वाली बात।
हम्म।
लेकिन किसी को अगर पॉलिटिकल स्टेटमेंट कोई बहुत बड़ा देना है तो वहां पे एयरपोर्ट के बीच में कर दो टाटा, कौन रोक रहा है आपको?
देख ले हाँ।
तो मैं CISF वालों से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो आप इंक्वायरी कर रहे हो, सस्पेंड, आप इसको सस्पेंड करोगे, आप क्या करोगे? नौकरी से निकालोगे? नौकरी से निकालोगे? Kulwinder Kaur को जेल में डालोगे?
कुछ और ज्वाइन कर लेगी।
डाल दो। वो तो चाहती है, उसने काम ही इसलिए करा है भाई, उसने काम इसलिए करा है कि आप जाओ, वो अपनी कहानी सुनाएगी, वो झूठ बोलेगी कि मुझे बड़ा टॉर्चर करा गया था, उसका भाई किसान का नेता है, वो जाके और झूठ बोलेगा कि मेरी बहन को टॉर्चर करा, मेरी बहन के साथ बदतमीजी करी, उसको नौकरी से निकाल दिया, ये निकाल दिया, वो निकाल दिया, अपना विक्टिम कार्ड प्ले करेगी और छोड़ने के बाद नौकरी आके चुनाव के लिए, विधानसभा के चुनाव के लिए वो खड़ी हो जाएगी और वो जीत जाएगी, और वो जीत जाएगी, वो बन जाएगी विधायक। आप देख लेना। ये पूरा का पूरा पॉलिटिक्स में आने का नया तरीका है, क्योंकि ये पहले नहीं करा उसने, ये 2021 से है। Kulwinder Kaur 2021 से चंडीगढ़ के एयरपोर्ट पे है और Kangana Ranaut चंडीगढ़ के एयरपोर्ट में 2021 से अभी तक 15 बार जा चुकी होगी,
हम्म, कितनी पोस्ट डालती है वो, आती जाती रहती है।
15 बार जा चुकी होगी, क्योंकि भाई मंडी जाना है, हिमाचल जाना है।
हम्म।
kangana तो हिमाचली है ना, she is from Himachal, तो कन्वीनियंट एयरपोर्ट चंडीगढ़ पड़ रहा है उसको। अब क्यों करा इसने, पहले क्यों नहीं करा? क्या ये पहले Kangana Ranaut से नहीं टकराई होगी chandigarh airport में? लेकिन जो Kulwinder Kaur है उसने इस बार इसलिए एक्शन करा क्योंकि उसने देखा, उसके दिमाग में गेम चला कि अमृतपाल सिंह जीत गया। देखो अमृतपाल सिंह जीत गया, Member of Parliament बन गया वो।
मैं भी ऐसा कुछ करती हूँ, मैं भी जीत जाऊंगी।
बीएन सिंह का बेटा जीत गया, सिर्फ ये कह के कि मैंने इंदिरा गांधी को, मेरे बाप ने इंदिरा गांधी को वो करा था, वो जीत गया। तो मेरा भी पॉलिटिकल गेम सेट हो सकता है, मैं भी ऐसा कुछ करूं कि मैं सुर्खियों में आ जाऊं, मैं हीरोइन बन जाऊंगी कुछ खास तबके के लिए, I will become a heroine, और एक बार मैं हीरोइन बन गई फिर मुझे कौन रोकने वाला है?
हाँ, डॉटर ऑफ पंजाब टैग दे रहे ना उसको।
तो दोस्तों ये ये जो गेम्स है ना, ये हमें समझने पड़ेंगे किस तरीके से हो रहा है। And it is not just question of strict action being taken. मैं CISF वालों से रिक्वेस्ट करूंगा, मेरी विनती है CISF वालों से, मेरी रिक्वेस्ट है, आप इसको आइसोलेटेड केस मत समझिएगा और ये गलती कभी मत करिएगा कि ये आइसोलेटेड केस है और क्योंकि ये आइसोलेटेड केस है इसलिए हम Kulwinder Kaur को सजा दे देंगे और मैटर खत्म हो जाएगा। Kulwinder Kaur चाहती है कि तुम उसको सजा दो, उसने काम ही इसलिए करा है।
भाई सरकारी नौकरी के लिए लोग मरते हैं, गवर्नमेंट जॉब के लिए भारत में लोग अपनी, मतलब जिसको कहते हैं कि एड़ी चोटी का बल लगा देते हैं।
हम्म।
क्या Kulwinder Kaur ने तैयारी नहीं करी होगी? सवेरे साढ़े तीन चार बजे उठ के दौड़ी नहीं होगी ये? क्या ऐसे ने मेहनत नहीं करी होगी? बिल्कुल मेहनत करी होगी। ये मेरिट में आई है, मेरिट में आने के बाद तब जाके CISF में इसको एंट्री मिली है। ये अपनी सरकारी जॉब खतरे में डाल दे, इसके दो बच्चे हैं, इसका पति CISF में है, उसी एयरपोर्ट में पोस्टेड है, ठीक है, दो बच्चों की जिम्मेदारी है, मियां बीवी दोनों कमा रहे हैं, ये अपनी सरकारी जॉब खतरे में डाल दे क्योंकि Kangana Ranaut ने एक ट्वीट करा था कई साल पहले, उसने ट्वीट करा था और ट्वीट से इनकी
कई
बहुत सोचने
इतनी दिलाजारी
साल पहले से
वाली बात है।
हो गई, इनका दिल टूट गया, इन्होंने बोला कि मैं तो हाथ उठाऊंगी kangana पे।
ऐसा तो नहीं आज ही गई होगी kangana एयरपोर्ट पे, इतनी बार गई होगी वो तो।
Do you really think, आपको लगता है कि इस बात में कोई सच्चाई है? नहीं।
प्लान्ड
Kulwinder Kaur बहुत बड़ा गेम खेल गई है, इसको भड़काने वाले लोग हैं जिन्होंने भड़काया है, लेकिन CISF, मैं चाहता हूं कि आप एक बड़ी इंक्वायरी करिए,
हम्म।
कि पीछे से क्या कुछ चला है, क्या प्लान है,
ये मेरा रिकमेंडेशन है, क्योंकि थोड़ा बहुत फौज कैसे चलती है, फोर्सेस कैसे चलती हैं मुझे पता है, थोड़ा बहुत। मैं ये नहीं कह रहा मैं कोई एक्सपर्ट हूं, लेकिन मुझे पता है। This is a bigger game, this is a bigger conspiracy, और ऐसा ना हो इन फ्यूचर, ऐसा फ्यूचर में ना हो, आप ये देख लेना, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये जो स्टेटमेंट है Kulwinder Kaur का, this is a highly highly political statement.
बड़े लेवल पर, बड़े लेवल पर।
के लिए मैं एक चीज़ बताऊंगी जो मैंने तुझे बताया भी था, ठीक है। मुझे इस मैटर का पता नहीं था, फिर जब मैंने मतलब इसने मुझे बताया, मैंने तब चेक करा तो एक रील मेरे सामने आई। हमारे जो आप लोग आजकल बहुत लोगों को फॉलो करते हो, मिलियंस फॉलो वाली एक दीदी हैं, पंजाबी इन्फ्लुएंसर हैं वो, उन्होंने इसको बहुत फनी वे में बनाया। और जो Kulwinder Kaur है, कौन है, इसको डॉटर ऑफ पंजाब बोल के, जो kangana के, नहीं नहीं kangana ने जो डाला था ना, जो मेरे शुभ चिंतक है करके, उसने उसको फनी में शुभ को टैग किया, जो सिंगर है, ठीक है।
हम्म जस्टिफिकेशन कर दिया हर चीज के
उसने इतने अच्छे से ग्लोरीफाई किया है इस चीज़ को कि she is daughter of Punjab, मतलब वो इस चीज़ को कि सीधा सीधा बोलो ना, आपने को चपेड़ मारी है, चपेड़ मा... उसका एक्सेंट देखना, मतलब बहुत ही कूल बनने के उसमें उसने इस चीज़ को इतने अच्छे से वो करा है कि नहीं नहीं सुनो कि एक वर्दी, मैं अब तुम्हें मैं एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ, यूनिफॉर्म की रेस्पेक्ट हमें नहीं है कि वो डॉटर ऑफ पंजाब है, डॉटर ऑफ उत्तर प्रदेश है या डॉटर ऑफ झारखंड है, वो कहीं की वो है, एट द एंड उसने वर्दी डाली है पर्सनल।
इन्फ्लुएंसिंग डिपार्टमेंट में पहुंच चुके हो तुम और तुमसे देश के वो यूनिफॉर्म की रिस्पेक्ट नहीं हो रही।
अब एक चीज़ बताओ, कल को जो ये जितने भी इन्फ्लुएंसर है, ठीक है, ये जब इनका मीटअप होता है या कहीं कुछ भी शो कर रहे होते हैं, इन्हें सिक्योरिटी चाहिए होती है, चाहे दो सिक्योरिटी, वहां पे जब पब्लिक आती है कौन आता है, पुलिस। जरूरी नहीं है हर पुलिस वाले को आप पसंद होगे, रुक जा, वही मैं कह रही हूँ, जरूरी नहीं है हर राहुल गांधी का जो सिक्योरिटी गार्ड है, ठीक है, वो कांग्रेस को ही या राहुल गांधी को ही वोट हो सकता है उसे राहुल गांधी ना पसंद हो, हो सकता है जो आज मोदी जी की सिक्योरिटी में उसे मोदी जी ना पसंद हो, समझ रहे हो, हो सकता है जो फैन मीटअप करते हैं उसे वो इन्फ्लुएंसर ही ना पसंद हो कि मेरे बच्चे से देख के बिगड़ रहे हैं, लेकिन उसके ये राइट नहीं है कि वो जाके रैप्टा मार दे सिक्योरिटी गार्ड यार, मतलब सीरियसली।
भाई तेरी रील नहीं पसंद आ रही किसी को, वो आके तेरे जड़ देगा फिर। लेकिन उसकी ये राइट नहीं ना कि जाके ये कर दे।
और अगर आप उस रील को देखोगे ना, मैं किसी को हेट नहीं कर रही हूँ, लेकिन जो मुझे गलत लगा, इतने कूल बन के और भाई चपेड़ मार दिए, भाई डॉटर ऑफ पंजाब है, भाई ये कर दिया। उस रील को एक बार देखना, जस्ट कूल बनने के उसमें जिस तरीके से, और कि क्या और हाँ उसने उसमें क्लियर बोला कि बहन वो दो साल से वेट कर रही है वहां पे, ऐसे कर करके, ठीक।
कूल और फूल में बहुत फर्क होता है।
इसी ऐसे मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि उसने ऐसा नहीं कि उसने उसको सिर्फ सपोर्ट करा है, उसने इतने मजे से यार भाई मजा आ गया, नहीं मजा आ गया, kangana को तपे चपेट मार दी।
जस्टिफाई भी कर दिया, हर चीज कर दी।
आप भी एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हो, जिन्हें टैग कर रहे हो ना, शुभ को भी टैग कर रहे हो, और अच्छे अच्छे आपने सिंगर के साथ कोलैब भी किया हुआ है, उनको भी सिक्योरिटी लगती है। ज़रूरी नहीं है हर सिक्योरिटी ऑफिसर का कोई ना कोई, लेकिन जब वो वो बहुत अच्छी बात बोली, जब वो वर्दी पहन लेते हैं ना, उस टाइम उनको ये पता है कि मुझे इस बंदे की सिक्योरिटी करनी है, तो वो सिक्योरिटी करते हैं।
आप कोई पसंद करता हो किसको।
इसीलिए वर्दी की एक रिस्पेक्ट करो और किसी की भी नहीं। तो मुझे बहुत ही सीरियसली बोलो तो वो वाहियात लगी अगर उस रील को देखोगे भी। ठीक है, कुछ भी आप कंटेंट के सब कुछ, मैं पर्सनली मेरे को पसंद थी रील्स वगैरह, बंदी फनी कंटेंट बना रही है ये।
मुझे एक चीज बता, नहीं मुझे तो एक चीज बता दो,
और अगर मेरे पर्सनल बोला ना, मुझे kangana बिल्कुल नहीं पसंद, मैं पर्सनली बता रही हूँ, मेरे को एक परसेंट नहीं पसंद Kangana Ranaut. ये मैंने तुझे ही बोला था कि बेशक वो आज ठीक है, हम ठीक है, हम किसी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ भी है या जो भी है, ठीक है, चाहे वो हमारे जिस पार्टी जिसको हम भी चाहते हैं उस पार्टी में बेशक आगे हो, मुझे कख नहीं पसंद, एक परसेंट नहीं पसंद kangana.
लेकिन
मुझे बुरा किस चीज़ का लगा कि एक बंदी वर्दी में लोग मरते हैं इस वाली पोजीशन के लिए, यार एक बार हम बस वर्दी पहन ले, तुमने उस वर्दी की इज्जत नहीं रखी।
रिस्पेक्ट होती।
अगर नॉर्मल एक बंदा सिक्योरिटी की उम्मीद करेगा तो किससे करेगा? बहुत ही। और जो सीरियसली इस चीज को भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जस्टिफाई कर रहे हैं, और भाई मजा आ गया भाई, बहुत बढ़िया कर दिया भाई, चपेड़ पड़ गई भाई, वाह क्या इन्फ्लुएंसिंग है, बहुत बढ़िया इन्फ्लुएंसिंग है।
कल को कोई आ, नहीं मान लो कल को कोई kangana की फैमिली से कोई मान लो आर्मी में हो, किसी में हो या पुलिस में हो, और तुम्हारी वहां पर मान लो सिक्योरिटी में हो वो, और तुम्हें मारेगा फिर वो कि मेरे उसके तुमने मारा था, फिर उसको जस्टिफाई क्या करोगे?
फिर तुम किसी को भेज के मार देना, ये तो बहुत ही बुलशिट था सच में, बहुत ही गंदा है ये।
तो सोशल मीडिया पर ना कूल बनो, लेकिन मजाक अपना मत बनवाओ।
इन चीजों में मजाक नहीं यार, हाँ।
सीरियसली क्रिंज फैला लो, क्रिंज करो, कुछ करो, सब करते हैं, हम भी क्रिंज फैलाते हैं, हम भी ऐसे रील बनाते हैं कॉमेडी के लिए, लेकिन थोड़ी रिस्पेक्ट देना भी सीख लो कि किस चीज की यहां पर बात हो रही है। यूनिफॉर्म की बात है, ठीक है, जो डिसिप्लिन्ड होती है, जो ऑर्डर्स फॉलो करते हैं,
अब नॉर्मल से एक चीज बताना, किसान आंदोलन में आंदोलन में सिक्योरिटी कौन दे रहा था? दे रही थी ना, कुछ पुलिस ऑफिसर उसमें बेचारे शहीद भी हुए थे।
मान ले
नहीं नहीं, एक छोटा सा एग्जाम्पल, किसान आंदोलन में अगर किसानों की जान गई है तो पुलिस ऑफिसर्स की भी जान गई है। पुलिस ऑफिसर वो करने लगे कि इस वाले किसान ने मेरे ये करा, इस वाले किसान ने कल को उस पुलिस ऑफिसर के यहाँ से उसका कोई झुंड हो, उसकी कहीं सिक्योरिटी हो, फिर इस चीज से सॉर्ट हो जाएगा, बन लिए पुल, मजा आ गया।
लोगों को आजकल ट्रेंड में रहने के लिए आ, सोचते हैं कुछ भी हो
अरे कुछ भी करो भाई ट्रेंड में, कुछ भी करो ट्रेंड में, मैं ये नहीं कह रही हूँ, पर ये इस हद तक मत गिरो, ये बोल रही हूँ मैं।
ये, लेकिन एक चीज होती है। मिलते हैं आपसे वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।